नमस्ते, आज हम होट आई साइन्स एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं, इसके लिए हमें किन-किन चीज़ों क्या आविश्यक्ता होगी, हमें चाहिए होगा विनेगर, यानि कि सिरका, बेकिंग सोडा, ग्लास और एक बिग दाउट, यानि काटोरे, उसी काटोरे में अब चार बड़े स्पून बेकिंग सोडा के धीर-धीर करके डाले, ध्यान दे कि धीर-धीर डाले, एक साथ सारा ना डाले अब उस सॉल्यूशन को, यानि कि उस घूल को मीडियम फ्लेम पे बॉइल होने के लिए रख दे जब सॉल्ट किनारों पे जमने लग जाए, जैसे कि यहां पे जम रहा है, तो इस घूल को एक काच के बढ़ता है, बर्तन में डाल ले, इस घूल को एक काच के बर्तन में डाल ले, और इस बर्तन को अल्यूमिनियम फॉल की मदद से कवर कर दे, अब इस ग्लास वैसल को थंड़ा होने के लिए, यानि की रूम टेमपरिचर पर आने के लिए कहीं पर रख दे, और जब यह रूम टेमपरिचर पर आ जाए, तब इसको फ्रिज में आदे घंटे के थंड़ा होने के लिए रख दे, एक प्लेट ले उसके उपब थोड़ा सा बेखिंग सोड़ा डाल ले अब इस घोल को इस ठंडे हुए गोल को इसके उपब धीर धीरे करके थोड़ा डाले आप देखेंगे क्रिस्टिलाइजेशन स्टार्ट हो जाएगा जिसे के हम यहापर थोड़ा-थोड़ा डाल रहे हैं और यहां ये टिपो जमा होना स्टार्ट जोगे इसके पीछी की साइन्स क्या है तो चलिए जानते हैं उसे जब हमने इस सोडियम हैसिट का गोल यानि कि बेकिंग सोडा का गोल इसको फ्रिजर में रखा था तो यह सूपर कूल लिक्विड बन गया था और यह लिक्विड जो है यह दिर देरे करके सॉलिड फॉर्म में चेंज होने लग जाएगा जिसके वज़र से हमने इस आइस को बनते होए देखा थैंक्स पोर वॉचिंग